Hello guys and welcome to my YouTube channel mobile helper. आज की वीडियो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट और यूजफुल होने वाली है। सारा कुछ आपको आज की वीडियो में लाइव प्रूफ दिखाने वाले हैं कि आप जो है गूगल प्ले स्टोर के माध्यम से पॉइंट अर्न कैसे करेंगे और इसमें आप लोग ज्वाइन कैसे होंगे, फ्री ज्वाइनिंग है और फ्री कैसे ज्वाइन होंगे और इसमें आप लोगों को जो है पॉइंट अर्न कैसे करने हैं, उनका यूज कैसे करना है, सारा कुछ यानी गूगल जो गूगल प्ले स्टोर पर जो आपको ये मिल रहा है पॉइंट वाला फीचर, इसके बारे में पूरी डिटेल की डिटेल से मैं आपको बताने वाला हूं। तो वीडियो को एंड तक बने रहिएगा। अगर आपको वीडियो इंपॉर्टेंट लगे तो वीडियो को दोस्तों लाइक जरूर करिएगा। तो चलिए फटाफट वीडियो को शुरू करते हैं और आप लोगों को ज्वाइन होकर सारा कुछ दिखाते हैं। तो सबसे पहले आप प्ले स्टोर ओपन कर लेंगे। प्ले स्टोर ओपन करने के बाद यहाँ पे दो तरीके हैं। सबसे नीचे आप लोग यहाँ पे बीच में देखेंगे, ऐसे स्लाइड करेंगे तो यहाँ पे earn point with with special offer का ऑप्शन मिलेगा, इस पर क्लिक कर देंगे। लेकिन दोस्तों जिन लोगों को यहाँ पे ये ऑप्शन नहीं शो हो रहा है वो लोग क्या करेंगे, वो लोग यहाँ पे सबसे ऊपर आएंगे, राइट साइड ऊपर की तरफ प्रोफाइल पर क्लिक करेंगे। यहाँ आप देख सकते हैं राइट साइड ऊपर की तरफ आपकी प्रोफाइल दिख रही होगी। प्रोफाइल पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे नीचे की साइड आप लोग देखेंगे play point का ऑप्शन मिलेगा। आप लोगों को play point पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद कुछ ऐसा इंटरफेस आपके स्क्रीन पर मिल जाता है। यहाँ पे एक ऑप्शन मिलता है ज्वाइन फॉर फ्री का। आप लोगों को ज्वाइन फॉर फ्री पर क्लिक करना है इसमें ज्वाइन होने के लिए। जैसे ही ज्वाइन फॉर फ्री के ऑप्शन पर आप लोग क्लिक करते हैं, क्लिक करने के बाद ये देख सकते हैं लोडिंग ले रहा है। अभी आप लोगों को फाइनली स्क्रीन पर देखने को मिल जाएगा। इसके बाद आप लोगों को क्या होने वाला है सारा कुछ बताने वाले हैं, कैसे यूज करना है। यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं जब आप ज्वाइन हो जाते हैं कुछ ऐसा इंटरफेस आपको फाइनली देखने को मिल जाएगा। राइट साइड ऊपर की तरफ आप जो है पॉइंट देख सकते हैं कि कितना आपने पॉइंट अर्न किया है। अभी यहाँ पे सबसे फर्स्ट में होता है bronze और यहाँ पे देख सकते हैं जितना पॉइंट आप अर्न करेंगे तो यहाँ पे दिखाएगा। अभी मेरे अकाउंट में जीरो पॉइंट है। तो चलिए आप लोगों को बताते हैं पॉइंट कैसे अर्न करना है और यूज कैसे करना है सारा कुछ। तो फिर से आ जाते हैं play point के अंदर और यहाँ आप देख सकते हैं सबसे लास्ट में नीचे की साइड देखेंगे ऊपर की side earn use perk P E R K S, इस पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद अगर कोई स्पेशल ऑफर चल रहा होगा जी जहाँ से आप फ्री कलेक्ट कर सकते हैं कॉइन को, यानी ये जो पॉइंट को पॉइंट को आप फ्री जो कलेक्ट कर सकते हैं अगर ऑफर चल रहा होगा, तो यहाँ पे आप जो पर्क पे आके करेंगे और यहाँ पे यूज का ऑप्शन है। यूज कैसे करना होता है यह भी आप लोग पहले जान लीजिए, इसके बाद बताऊँगा अर्न कैसे करना है आपको। यूज पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आप जो गूगल प्ले में क्रेडिट कर सकते हैं। जैसे कि अगर आपने सौ कॉइन अर्न किया है तो उसको पाँच रुपये में कन्वर्ट कर सकते हैं, जो कि प्ले स्टोर पे रिचार्ज जिसे बोला जाता है, आप रिचार्ज कर सकते हैं, वो आपके प्ले स्टोर में आ जाएगा। एक प्रकार से आपको यहाँ पे पच्चीस रुपये मिल जाएंगे पाँच सौ कॉइन अगर आप जो है यहाँ पे स्पेंड करते हैं। अगर पाँच सौ कॉइन है, पाँच सौ कॉइन स्पेंड कर दीजिए। स्पेंड का मतलब जो है उसको रिचार्ज में कन्वर्ट कर दीजिए। यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं यूज इसी तरीके से आप लोग कर सकते हैं। और किसी गेम वगैरह को आप परचेस करते हैं, गेम वगैरह में कुछ भी परचेस करते हैं, डायमंड वगैरह, तो उसमें भी आप लोग जो है इस पॉइंट का यूज कर सकते हैं। और पॉइंट अर्न कैसे करना होता है यह भी जान लीजिए। आपको लेफ्ट साइड में अर्न का ऑप्शन मिलता है। अर्न पर जब आप क्लिक करते हैं तो यहाँ आप देख सकते हैं अभी सेवन डेज़ के लिए अभी ऑफर चल रहा है, क्योंकि नया अकाउंट हमने क्रिएट क्रिएट किया है। तो यहाँ पे फाइव रुपये अगर मैं इन एप्लीकेशन में से कोई भी एप्लीकेशन डाउनलोड करके फाइव रुपए उस एप्लीकेशन में स्पेंड करूँगा, खर्च करूँगा तो मुझे तीन पॉइंट मिलने वाले हैं। यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं। ऐसे में आप लोगों को सारे एप्लीकेशन यहाँ पे दिखाई दे रहे होंगे जिनमें आपको बताया गया है पाँच अगर रुपये आप खर्च करते हैं इन एप्लीकेशन में तो आपको कितने पॉइंट मिलने वाले हैं। तो यहाँ पे सभी एप्लीकेशन में लगभग सेम कंडीशन है, पाँच रुपये खर्च करने में तीन पॉइंट देखने को मिलने वाले हैं जो प्ले पॉइंट है। इनको फिर हम बाद में जो है किसी एप्लीकेशन के में यूज करना चाहते हैं तो वहाँ भी कर सकते हैं और रिचार्ज भी कर सकते हैं प्ले स्टोर का। अब यहाँ आप देख सकते हैं लेवल्स के बारे में आप लोगों को बता देता हूँ। जो लेवल्स है, अभी ये जो सबसे स्टार्टअप है, सबसे पहला लेवल है, तो इसे जो bronze लेवल बोला जाता है। और इसके बाद आता है सिल्वर लेवल। सिल्वर लेवल में आपको क्या बेनिफिट मिलता है, जब आप जो है यहाँ आप देख सकते आप सिल्वर लेवल का प्राप्त करेंगे तो यहाँ आप देख सकते हैं अर्न ढाई सौ मोर पॉइंट, यानी ढाई सौ पॉइंट अगर मैं यहाँ पे कलेक्ट कर लेता हूँ, अर्न कर लेता हूँ तो मुझे सिल्वर पॉइंट मिल जाएगा। और गोल्ड पॉइंट में अगर मैं एक हज़ार और पॉइंट अर्न कर लेता हूँ, यहाँ पे तारीख है इतने तारीख तक, तो मुझे जो गोल्ड बेनिफिट मिल जाएगा। गोल्ड बेनिफिट में क्या होगा, पाँच रुपये स्पेंड करें तो वहाँ पे one point two play point मिलेंगे। प्लेटिनम में अगर आप प्लेटिनम हो जाते हैं चार हज़ार अभी इस मुझे जो पॉइंट अर्न करने हो गए यहाँ पे बारह इकतीस दो हज़ार तेईस तक अगर मैं अर्न कर लेता हूँ तो मैं पाँच रुपये स्पेंड करूँगा तो one point four play point मुझे मिलेंगे। तो इस तरीके से जितना आपका यहाँ पे रैंक बढ़ेगा, लेवल बढ़ेगा, उतना ज़्यादा आपको पॉइंट में अर्निंग होगी और उतने ज़्यादा पैसे कम स्पेंड करने होंगे। अगर पाँच रुपये स्पेंड करेंगे तो यहाँ पे one point four play point मिलेगा, यानी आपको काफ़ी ज़्यादा प्ले पॉइंट मिलेगा अगर आपका लेवल बड़ा होता है। तो इस तरीके से अगर आपको पॉइंट कमाना है, इसके बाद ही आपको लेवल बढ़ेगा और लेवल जब बढ़ेगा तो वहाँ पर कम पैसे खर्च करेंगे तो आपको ज़्यादा पॉइंट मिलेंगे। तो यही था सब था, पूरी जो है डिटेल थी प्ले पॉइंट के बारे में। तो उम्मीद करते हैं वीडियो को आपको काफ़ी ज़्यादा यूजफुल लगी होगी। अगर वीडियो यूजफुल लगी तो वीडियो को लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं।